इस बार फसल अच्ची होगी पिता जी इस बार फसल को अच्चा होना ही होगा बेटा मनोहर अब तक दो बार करजल ले चुके है जमिन्दार का स्वबाव अच्चा है इसलिए वो कुछ नहीं कह रहा है ये है मनोहर और वो उसके पिता सूर्यकांत दोनों ही किसान है और बिना किसे की मदद के खुद ही अपने खेट के सारी काम करते है पिछले साल बार की वज़ा से सारी फसल पानी में बरबाद हो गई थी इसलिए सूर्यकांत चिन्ता कर रहा है कि अगर इस साल भी बार में फसल खराब हो गई तो सूर्यकांथ और उसके बेटे की सारी मेनत बर्बात हो जाएगी और वो दोनों कर्जे में डूप जाएंगे फिर से बादल चा रहे है मैं जाकर केत में से पानी निकलने का रास्ता बना कर आता हूँ तब तक तुम गायों को चारा डाल दो लगता है कहीं जा रहे हो सूर्यकांथ सब ठीक तो है ना ऐसे अच्छानक से जमिंदर आते ही सूर्यकांथ डर जता है लेकिन जमिंदर ऐसे ही एक पुराने दोस्त की तरह बात करने के लिए आता है बादल चा रहे है केत में वही जा रहा था तुम सच में बहुदूर हो सूर्यकांथ पिछले साल की इतने बड़े नुकसान के बावजुद फिर से फजाल उगा रहे हो आदे से ज्यादा किसान इस साल मजदूर ही कर रहे है सूर्यकांथ कहता है कि नुकसान के डर से खेती चोड़ देंगे तो बाद में खाएंगे क्या किसी को तो जिम्मेदारी लेनी चाहिए जमिनदार सूर्यकांथ के बात सुनकर खुश होकर वहां से चला जाता है सूर्यकांथ भी अपने ओज़र उटा कर खेत में चला जाता है और हर तरफ से पानी जाने के लिए रास्ते बनाता है ऐसे सूर्यकांथ और मनोहर दिन रात फसल के पीछे मेनद करते है फसल पूरी तरज से थयार हो गई है पिताजी हमें जल्दी ही फसल की केति शुरू कर देनी चाहिए हाँ बेटा, हम कल सुबा ही सारी फसल काट लेंगे और कल ही मंडी लेकर जाएंगे इसलिए सुबा जल्दी उठना ऐसे केते हुए दोनों बाप बेटे खाना खाकर सो जाते है आधी रत होते ही तेज हवा के साथ जोरों की बारिश शुरू होती है सुर्य कांथ उस बारिश में भी खेत में जाने के लिए तयार होता है पिता जी केत में इतने सारी रास्ते बना तो दिया है आपने अब इस बारिश वहाँ पर जाने का क्या फाइदा बारिश के तमने का इंतजार करते है जैसे ही बारिश तोड़ी से कम होगी हम पहले केत में जाएंगे ऐसे केते हुए मानोहर अपने पिता को रोक लेता है लेकिन वो बारिश कम होने का नाम ही नहीं लेती है इंतजार करते करते सुभा हो जाती है लेकिन बारिश कम नहीं होती है इसलिए चाहे जो भी हो कहिकर मनोहर और सूर्यकांत खेत में चाते पकड़ कर जाते है हवा और बारिश इतने तेज़ते की उसके चाते रास्ते में ही फट कर उर जाते है खेत में पहुंच कर देखा तो वहाँ पर तूट कर बिक्रे हुए पेड़ों के अलावा कुछ भी नहीं था लेकिन पास में ही दूसरा किसान अपने बची हुई फसल को एक कवर से चुपने की कोशिश कर रहा था अफसस बाद में कर लेना बेटा यहाँ पर आओ रंगा की मदद करते हैं पहले ऐसे सूर्यकांत और मनोहर अपने साथी की मदद करते हैं बची हुई फसल को उसके घर तक लेकर जाने में शुक्रिया मेरे दोस्त इतने तेज बारिश में मुझे मेरा कुद का बाई भी चोड़ कर चला गया था शुक्रिया गर सही सलमत पहुँचने के बाद कहना ऐसे कहते हुई रंगा को उसके घर तक पहुँचा देते हैं दोनों बाप बेटे ऐसे खुद ही घर लोड़ जाते हैं घर पहुँचने के बाद सूर्यकांत की तब्यद बहुत ज्यादा खराब हो जाती है पानी में भीकने और फसल के बारे में सोचने की वज़ा से दो दिन बाद बारिश कम होती है बारिश कम होते ही मनोहर जमिनदार के पास नौकरी शुरू कर देता है और उस खेट को बेच कर अपने पिता का इलाज करवाता है और जमिनदार का सारा करजा लोटा देता है ऐसे बाड़ की वज़ा से एक किसन पूरी तरह से हमेशा के लिए हार जाता है पवन कुमार एक दस्वी कक्षा का लड़का है पवन बिना आगे पीछे सोचे अपने मन में जो आए बोलता रहता है और ये कभी नहीं सोचता है कि उसकी बातों से सामने वाले को कितना तकलिफ होती है पिता जी, हमें स्कूल की तरफ से ट्रिप लेकर जा रहे है मुझे दस हजार रुपे चाहिए दस हजार तो नहीं है बेटा मेरे पास किसी और दिन चले जाना ट्रिप पर वो बात सुनकर पवन को गुस्सा आता है और वो अपने पिता से बड़ी बड़ी बाते के देता है ये सब हमेशा का था लेकिन इस बार पवन के पिता अजे इस समस्या का एक हाल निकलते है वो सब तो टीग है बेटा लेकिन तुम्हें एक छोटा सा काम करना है किचेन में कुछ कांस की गलासे है तुम्हें जब भी गुसा आए हर बार एक गलास तोड़ दो और जो वज़ा है उसे एक छिट्टी पर लिख दो टीक है कैकर पवन वहां से चला जाता है उसके बाद से अज़य के घर में तोड़ी तोड़ी देर में एक गलास तूटते जाते है ऐसे कुछ दिनों बाद पवन दसवी गलास कम्प्लिट कर लेता है और उसके सारे कांच के गलास भी कतम हो जाते है पिता जी सारे कंच के गलासेस कतम हो गए है इस बार गुसा आने पर क्या करूँ? गम लो, और जितनी बार गुसा आये, उतनी बार एक एक गलास को फिर से जोड़ते जाओ अब मज़ा कर रहे हो, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करने वाला हूँ तोड़ना आसान है, लेकिन जोड़ते हुए बेटना मुझसे नहीं होगा जोड़ना तो तुम्हे पड़ेगा ही बेटा, वरना टेंट में इतनी गटिया नंबर से फेल होने के लिए मुझे तुम्हें गर से बाहर निकलने के लिए ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी ऐसे कहते ही पवन चुप चाप वहां से चला जाता है और हर बार गुसा आने पर एक एक गलास जोड़ता हुआ बैठता है कुछ दिनों बात वो सारे टूटे हुए गलास भी जुड़ जाते है और एक दिन पवन अपने पिता के पास आकर ऐसे कहता है अब तो वो सारे ग्लासेश भी जुड़ गए है अब क्या करवाने का इरादा है आपका तूटे हुए ग्लासेश जोड़ी है मैंने ये कोई आसान बात नहीं है हाँ बेटा ये कोई आसान बात नहीं है इसमें बहुत सबर चाहिए होता है इधर आओ मेरे साथ तुम्हारे जुड़े हुए ग्लासेश में पानी बरकर देखते है वो कितनी मजबूत जुड़े है ऐसे कहते हुए अजे अपने बेटे पवन के साथ मिलकर उन ग्लासेश में पानी भरता है लेकिन एक ग्लास में भी धंक से पानी नहीं रुकता है हर ग्लास की दारों में से पानी लिक होता रहता है वो देखकर पवन के पिता अजे उससे ऐसा कहता है ये ग्लासस तो जुणने के बाद भी किसी काम की नहीं है कैसे टीक किया है तुमने इसे? शायद तुमने पूरी कोशिस नहीं की थी क्या बात कर रहे हो पिता जी आप? पता है ये केक ग्लास को टीक करने में मेरा पूरा दिन बीच जाता था और आप कह रहे हो कि मैंने पूरी कोशिश नहीं की बुरा लग रहा है ना इतनी मेहनत से काम करने पर भी कोई आपकी काम की तारीफ ना करके उल्टे बाते सुनाए तो तकलिफ होती है ना ऐसे कहते हुए आज़े अपने बेटे से कहता है कि जब वो किसी चीज की जित करता है और अज़े किसी मजबूरी की वज़ा से वो जित पूरी नहीं कर पाता है तब पवन उसे ऐसी बाते कहता है कि अज़े का दिल उस कांच की गलास जैसे ढूट जाता है बाद में जब अज़े मजबूरी में ही सही अपने बेटे की जिद पूरी करता है तब वो एक चोटा सा सौरी के देता है और पवन का वो सौरी उस दुबारा से जुड़े हुए खांच की ग्लास की दारों जैसा होता है तुमने गम से ग्लास तो जोड लिया और सौरी कहे कर मुझे माना तो लिया लेकिन वो दुबारा जुड़े वाली ग्लास किसी काम की नहीं है ना ही तुम्हारी सौरी किसी काम का होता है ये काकिरी बार मुझे माफ कर दो पिता जी आज के बाद आप जो कहेंगे मैं वही करूंगा मुझे पता नहीं ताकि किसी को इतनी तेज पहुँच सकती है आजे कहता है कि कुछ कहने या करने की जरूरत नहीं है जैसे हो वैसे ही रहो और बात करने से पहले एक बार सोच लो के क्या बात कर रहे हो कही तुमारी बातों से आगे वालों को तकलिफ तो नहीं होने वाली है तब से पवन अपने पिता की बात सुनकर अच्छे से रहने लगता है